तो स्वागत है सभी मित्रों का, जितने भी मित्र इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सबसे बड़ी यहाँ पर नोटिस मैं लेकर आया हूँ। मित्रों, इंडियन आर्मी से रिलेटेड मैं जितनी भी जानकारी है पूरी बारीकी से दूंगा, चाहे आप इंडिया के किसी भी कोने में रहते हैं। इसके साथ ही मैं राजस्थान की जो जितने भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, आप इस वीडियो को पूरा देखना, इसके अंदर मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। सबसे पहले आज मैं बता देना चाहता हूं, इंडियन आर्मी का ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। किस किस जिले का हुआ है? अजमेर, बारा, बूंदी, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, जालोर, कोटा, राजसमंद। इसके अलावा जोधपुर और नागौर के कैंडिडेट जो इस वीडियो को देख रहे हैं, आप भी वीडियो को पूरा देखना, आपके लिए भी मैं खुशखबरी लेकर आया हूँ इस वीडियो में। तो मित्रों, इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, जिस आप ये ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने से लेकर इंडियन आर्मी में आप जब ज्वाइनिंग करोगे ट्रेनिंग सेंटर तक पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं दूंगा। इसके बाद आपको कोई किसी प्रकार से भ्रमित होने की कोई आवश्यकता नहीं है, इधर उधर किसी का वीडियो देखना, ये करना, किसी से पूछने की भी आवश्यकता नहीं होगी। सबसे पहले आपको इंडियन ई मित्र के माध्यम से आप फॉर्म भरना, ताकि मोबाइल से आपकी कोई गलती ना हो। ई मित्र से ध्यान से फॉर्म भरना। उस समय आपके पास सिर्फ दसवीं की मार्कशीट चाहिए, इसके साथ में आपका आधार कार्ड होना चाहिए और आपकी एक ईमेल आईडी बनाई होनी चाहिए, वो आप ई मित्र से बनवा सकते हैं। सिर्फ ये तीन ही चीज़ आपको चाहिए ऑनलाइन फॉर्म भरते समय। अब मित्रों, आपको योग्यता क्या क्या चाहिए सबकी मैं अलग अलग पूरी जानकारी दूंगा डिटेल से। सबसे पहले आपको मैं बताऊं, यदि आप जीडी से जाना चाहते हैं, जनरल ड्यूटी जीडी से, तो आपकी आयु सीमा होनी चाहिए साढ़े सत्रह कम से कम, और अधिकतम एज आपकी इक्कीस वर्ष हो सकती है। इसके अलावा मित्रों, इसके इससे भी नहीं चलेगा, इसमें आपकी जो आयु सीमा है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं जूम कर देता हूँ, एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में आपकी एज होनी चाहिए, तभी आप जीडी से फॉर्म भर सकते हैं। आपकी हाइट होनी चाहिए वो एक सौ सत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए। आपका जो वजन है वो पचास किलो होना चाहिए न्यूनतम, कम से कम मांगा गया है, अधिकतम कितना भी हो सकता है। या मैं वजन की बात करूं तो आपका जो चेस्ट है, चेस्ट यानी सीना जो आपका सतहत्तर सेंटीमीटर कम से कम होना चाहिए और पाँच सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए। कुछ विद्यार्थी बोल रहे हैं कि हमारा चेस्ट कम है, हाइट कम है, तो आपका यदि चेस्ट, हाइट, वेट यदि आपका कम है तो आप वीडियो को पूरा देखना, मैं आगे आपका इसका भी मैं सॉल्यूशन बताऊंगा आपको, इसका भी एक तरीका है मेरे पास। इसके पास दसवीं के अंदर आपके कम से कम दसवीं पास योग्यता मांगी गई है, दसवीं पास होना चाहिए और दसवीं में आपके पैंतालीस परसेंट नंबर होना जरूरी है। कुछ मित्र बोल रहे हैं हमारे बयालीस तैंतालीस परसेंट है, तो आप भी वीडियो देखिए, आपका आप भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आप जीडी से नहीं करेंगे, आपके लिए दूसरा ट्रेड है जिसमें आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ ही मित्रों, आपके प्रत्येक सब्जेक्ट में, चाहे इंग्लिश हो, हिंदी हो, गणित हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, हर सब्जेक्ट में आप में सौ में से तैंतीस परसेंट नंबर होना जरूरी है जीडी में फॉर्म भरने के लिए। यदि आपके ये नंबर नहीं है तो आपको मैं दूसरी ट्रेड बताऊंगा जिसमें आप फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर मित्रों मैं बात करूँ आपके टेक्निकल की, टेक्निकल है इसके अंदर फॉर्म भरना चाहते हो यदि आप, तो आपको आयु सीमा में छूट मिलेगी। साढ़े सत्रह कम से कम और अधिकतम तेईस वर्ष तक भर सकते हो। इसके अंदर आपकी आयु सीमा कम से कम उन्नीस सौ एक अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे से लेकर एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। इसमें मैं बात करूं हाइट की तो 170 सेंटीमीटर हाइट में छूट नहीं है। इसके अंदर आपका वजन 50 किलो होना चाहिए और चेस्ट है सतहत्तर से पाँच सेंटीमीटर फुला होना चाहिए। इसके अंदर आपकी जो योग्यता है वो बारहवीं पास होना ज़रूरी है। बारहवीं के अंदर आपके साइंस होनी चाहिए, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश इसके अंदर होनी चाहिए और कम से कम बारहवीं में आपके पचास परसेंट होने चाहिए। इसके अंदर आपके प्रत्येक सब्जेक्ट के अंदर, चाहे केमिस्ट्री हो, फिजिक्स हो, इंग्लिश हो, मैथ हो, हर सब्जेक्ट में आपका चालीस परसेंट नंबर होना ज़रूरी है। आगे मैं बात करूँ मित्रों, यदि फिर भी आपके कोई समझ में नहीं आया तो मुझे आप नीचे कमेंट करके आर्मी से संबंधित कोई भी जानकारी आप मुझसे ले सकते हैं। आगे बात करूँ मैं क्लर्क की, स्टोर कीपर की, टेक्निकल ये मैनेजमेंट की, तो इसमें आपकी उम्र साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष होनी चाहिए। एक अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच आपकी आयु सीमा होनी चाहिए। यहाँ पर साढ़े सत्रह से तेईस का कोई कोई मतलब नहीं है। एक अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच ही होनी चाहिए। इसमें आपको क्लर्क में छूट मिल रही है हाइट के अंदर मित्रों। यदि आपकी हाइट कम है तो आपका एक सौ बासठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। इसमें आपका जो वजन पचास किलो, सीना में आपको चेस्ट वगैरह में कोई छूट नहीं है। इसके अंदर आपको बारहवीं पास होना ज़रूरी है क्लर्क के अंदर, चाहे आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, साइंस हो, विद इसके अंदर साठ परसेंट नंबर होना ज़रूरी है। ये बहुत ही बड़ी बात है आपके, यानी बारहवीं में साठ percent number first division pass होना ज़रूरी है मित्रों। मिनिमम पचास percent in each subject, पचास percent mark in English, math, यानी कि मैथ और इंग्लिश में आपके पचास परसेंट नंबर होना ज़रूरी है, ये ध्यान रखना। इसके आगे मैं बात करूँ यहाँ पर ट्रेडमैन की, तो देखो ट्रेडमैन के अंदर दसवीं पास चाहिए। इसके अंदर जो वाशरमैन है यानी धोबी वगैरह ये ऐसे होते हैं ना, इसके अंदर इसमें आपको आयु सीमा साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष है, वो जो ऊपर थी वही है। इसके अंदर वजन आप वेट के अंदर वजन में यदि आपका कम है तो आपको छूट मिलेगी। आपका अड़तालीस किलो वजन है तो आप जा सकते हो। सीने में भी आपको इसके अंदर छूट मिलेगी, छिहत्तर सेंटीमीटर सीना आपको चाहिए। इसमें आपको सिंपल सिर्फ दसवीं पास होने चाहिए और आपका कम से कम परसेंट कोई मतलब नहीं है, पैंतालीस परसेंट नहीं हो तो भी आप चलेगा। इसके अंदर प्रत्येक सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट नंबर होना जरूरी है। आगे मैं बात करूं ट्रेडमैन की आठवीं पास की। देखो ट्रेडमैन में दो प्रकार की वैकेंसी है, एक तो दसवीं पास की है, एक आठवीं पास की है। आठवीं पास में यहाँ जो हाउसकीपर वगैरह है, मेस कीपर है, इनकी है। इसमें एज साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष है। इसके अंदर आपको जो वेट वगैरह है अड़तालीस किलो चाहिए। इसके अंदर आपका चेस्ट छिहत्तर सेंटीमीटर तो भी चलेगा। इसमें आप मिनिमम आठवीं पास होना ज़रूरी है मित्रों। इसके अंदर दसवीं पास नहीं चाहिए, आठवीं पास हो तो भी आप फार्म भर सकते हैं। इसके अंदर आपको किसी प्रकार का यहाँ पर दिक्कत नहीं होगी। आगे मैं यहाँ बात करूँ तो देखो आगे और भी अलग अलग कैटेगरी में बात करते हैं।
यहाँ पर देखो आपकी हाइट, चेस्ट और वेट जिनका कम था उनको यहाँ पर छूट मिलने वाली है। जो ये मान लो कि एक सर्विसमैन है, यानी जिनका रिलेशन है आर्मी का, जिसके पिताजी या भाई कोई आर्मी में है, तो उनको देखो यहाँ पर हाइट में दो सेंटीमीटर की छूट मिलेगी, चेस्ट में एक सेंटीमीटर की छूट मिलेगी, वजन के अंदर मिलेगी आपको, वेट के अंदर वो इसके अंदर दो सेंटीमीटर की मिलेगी। इसके अंदर आपकी जो अलग अलग देखो इस प्रकार देख सकते हैं, यानी कि इसके अलावा एक सर्विसमैन है या कोई इंटरनेशनल लेवल का यदि मान लो कोई खिलाड़ी है, यदि आपके पास स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है तो भी आपको हाइट के अंदर, चेस्ट में और वजन के अंदर आपको छूट मिलेगी मित्रों। आगे आप देख सकते हैं फिजिकल के अंदर, फिजिकल में इस बार बहुत सारे विद्यार्थियों को कंफ्यूज रहता है कि एक रिटर्न के अंदर कितना टाइमिंग दिया जाएगा, तो मैं उसके बारे में बात करूं तो देखो सोलह सोलह सौ मीटर की दौड़ होगी इस बार, जो हमेशा होती है। इसके अलावा आप यदि पाँच मिनट और तीस सेकंड के अंदर यदि आते हो फर्स्ट ग्रुप में तो आपको साठ नंबर मिलेंगे दौड़ के। इसके अलावा जो पुल अप यानी जो बीम वगैरह लगाई जाती है उसके दस नंबर, यानी दस बीम लगाई जाती है, यदि पूरी निकाल देते हो दस बीम तो आपको चालीस नंबर मिलेंगे, यानी फिजिकल टोटल सौ नंबर का होता है। यदि आप फर्स्ट श्रेणी में आते हो दौड़ के अंदर तो आपको साठ नंबर मिलते हैं दौड़ का और चालीस नंबर बीम का सौ नंबर बन जाता है। यदि आप पाँच मिनट तीस सेकंड से लेकर पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में आते हो तो आपको अड़तालीस नंबर मिलते हैं। और इसके अंदर फिर जैसे मान लो बीम आपकी कम होती है वैसे वैसे नंबर कम हो जाते हैं। जैसे मान लो और मिनिमम जो बीम है वो छः लगानी पड़ती है पास होने के लिए। दस बीम का यहाँ पर चालीस नंबर है, नौ बीम का तैंतीस है, आठ का सत्ताईस है, सात का इक्कीस है और छः बीम लगाओगे तो सोलह नंबर मिलेगा। इसलिए मैं कहूँगा कि बीम आप पूरी लगाना ताकि चालीस नंबर मिले। इसके अलावा देखो यहाँ पर कुछ नहीं है। आगे मैं देखता हूँ यहाँ पर तो देखो रिटर्न टेस्ट है, रिटर्न की मैं आपको अलग से जानकारी दे दूंगा कोई कभी वीडियो बनाकर कि एग्जाम में क्या क्या आएगा। इसके अलावा आपका जो एडमिट कार्ड है वो प्रिंट कलर लेज़र प्रिंटर का एडमिट कार्ड होना चाहिए। फोटोग्राफी, आपको फोटो आजकल वहीं खींच लेते हैं आर्मी वाले, फिर भी आपके पास फोटो होना ज़रूरी है। इसके अलावा आपके पास एजुकेशन का सर्टिफिकेट दसवीं बारहवीं की या ग्रेजुएशन लेवल का जो भी मैट्रिक सर्टिफिकेट है स्कूल कॉलेज का, वो सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। उसकी एक दो जीरोक्स भी फोटोकॉपी आप करवा लेना। इसके अलावा मैं यहाँ बात करूँ तो आपके पास तहसीलदार डिस्ट्रिक्ट का जो ये सर्टिफिकेट है, जैसे कास्ट सर्टिफिकेट है, जाति प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है, मूल निवास का प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है। इसलिए जाति और मूल प्रमाण पत्र बना लेना और सभी की दो दो फोटोग्राफ कॉपी यानी जीरोक्स आप निकलवा लेना। इसके अलावा स्कूल का जो चरित्र प्रमाण पत्र स्कूल के अंदर दिया जाता है या कॉलेज का स्कूल का चरित्र प्रमाण पत्र होना जरूरी है। इसके अलावा ए वी वाई का जो ए वी वाई थे या जो विवाहित है उनका सर्टिफिकेट भी होना जरूरी है। इसके अलावा यदि कोई रिलेशन वाला है आर्मी एक सर्विसमैन तो रिलेशन का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है तो वो उसकी भी आपको जीरोक्स करवानी है। इसके अलावा मित्रों सरपंच का जो चरित्र है वो भी आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिसके पास एनसीसी का ए बी सी सर्टिफिकेट है तो इसकी भी आप जीरोक्स करवा लेना, उसको तैयार रखना। इसके बाद स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट वाला अलग अलग लेवल के यहाँ पर देखो दिए हुए हैं, नेशनल इंटरनेशनल। मैं स्पोर्ट्स का अलग से वीडियो बनवा दूंगा, स्पोर्ट्स में कौन सा स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट चलता है आर्मी में, कौन सा नहीं चलता है।
इसलिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली मेरी जानकारी आपको मिल जाए। तो मित्रों इसके अलावा आर्मी के अंदर देखो टाइमिंग का जो है बहुत सारे विद्यार्थी पूछते हैं टाइम कम दिया जाता है, तो देखो मित्रों वो आर्मी वहीं पर निर्भर करता है ग्राउंड पर किस प्रकार से वो बच्चे पकड़ते हैं, क्या पकड़ते हैं, उसकी कोई हम कह नहीं सकते फिक्स। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा, जानकारी अच्छी लगे, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आपको कोई जानकारी चाहिए तो मुझे नीचे कमेंट करना ना भूलें।